देखो भैया, review शुरू करने से पहले आपको मुफ्त में एक टिप देती हूँ। अगर आज dunki देखने जा रहे हो ना तो फिल्म खत्म होते ही भाग मत जाना। पोस्ट क्रेडिट के बाद एक छोटा सा सरप्राइज भी है, उसके बिना फिल्म अधूरी है, जैसे डिनर के बाद गुलाब जामुन, डेजर्ट वगैरह। हाँ तो गुरु, dunki देखकर आई हूँ मैं ईमानदारी से फर्स्ट डे फर्स्ट शो। और पहली बात जो आपको बताना चाहती हूँ वो ये कि राजू हिरानी ने सबको पागल बना दिया। टिकट खरीदा हमने एक पिक्चर का, लेकिन थिएटर के अंदर पूरी दस फिल्में एक साथ दिखाई गई हैं। Film number one, Chak De India के जैसा इम्पॉसिबल असंभव मिशन। बस फर्क ये है कि यहाँ हॉकी नहीं dunki से हार जीत का फैसला किया जाएगा। वहाँ भी हम अंग्रेजों से लड़ गए थे इज्जत कमाने के लिए, तो यहाँ भी एस आर के एंड टीम अंग्रेजों को उनकी औकात दिखाने का मन बना रहे हैं। Film number two, D D L J के जैसा रोमांस भी है अंदर, हीरो हीरोइन को भगा के ले जाना चाहता है पराये देश अपनी मोहब्बत को पूरा करने। कभी सोचा था किसी ने तीस साल बाद डी डी एल जे का राज कैसा दिखता होगा? जवाब बॉस राजू हिरानी ने दिया है और शर्त लगा लो एक बार फिर से इसके प्यार में पड़ जाओगे तुम। और कमाल की बात, तापसी ने भी सिमरन को कड़ी टक्कर दी है भाई। ये भाभी नंबर वन और टू टेम्पररी है, मन्नू के साथ जो इश्क हुआ वो परमानेंट होगा। ऐसा लगता है राजू हिरानी कोई टैलेंट वाली मशीन चलाते हैं जो किसी भी एक्टर के अंदर से उसका असली टैलेंट खींच लेती है। एस आर के का कमबैक तो पहले ही हो गया था, लेकिन dunki तापसी की वापसी करा दी है। फिल्म नंबर तीन, स्वदेश के जैसा एक पेट्रियाटिक सब्जेक्ट भी है, अपने देश के लिए प्यार। ये बोल के नहीं बता सकता कोई, सिर्फ महसूस कर सकते हो आप dunki जैसी फिल्में देखकर। और राजू हिरानी का सिनेमा देशभक्ति दिखाने के लिए झंडे का सहारा नहीं लेता, बल्कि उसको एक कैरेक्टर की तरह दिखाता है जिसके लिए आप फील करने लगते हो। फीलिंग से याद आया फिल्म नंबर चार, मुन्ना भाई के जैसे इमोशंस दोबारा जीने का टाइम आ गया है। देखो कॉमेडी वगैरह ऐसे डायरेक्ट बातों में नहीं मिलेगी आपको, डायलॉग्स कुछ ऐसे फनी नहीं है, लेकिन सिचुएशंस ऐसी बनाई जाती हैं कि आप उस सीन को सोचकर ही हंस पड़ते हो, दिमाग वाली हंसी जो याद रहेगी। बाकी सेंटी करने वाला सोनू निगम का एक गाना भी है जिसको सुनकर बेचारा पत्थर भी पिघल जाए। और विकी कौशल का छोटा सा दमदार कैमियो भी है अंदर, जो सच में आपके इमोशंस को वो मौत का झूला रोलर कोस्टर राइड पे लेकर जाएगा, तैयार रहना। फिल्म नंबर पाँच, पीके के जैसा एक रियल लाइफ सोशल इशू भी उठाया गया है हम जैसे नॉर्मल लोगों के बीच से। dunki का असली मतलब तो आप थिएटर में ही समझोगे, लेकिन जिस तरीके से ये फिल्म इस प्रॉब्लम के बारे में बताती है आपको पीके की याद पक्का आएगी। भेड़ चाल का जमाना है, सबको इंग्लैंड जाना है, जैसे भगवान के नाम पे सबको पैसा चढ़ाना है। लेकिन किसी ने पूछा क्यों, किस लिए, क्या जरूरत, हिरानी साहब ने पूछ लिया है एक बार फिर से। फिल्म नंबर छह, थ्री इडियट्स, इसके जैसा क्लाइमैक्स शायद दोबारा कभी नहीं बन सकता। ऐसा राजू भाई के सामने कोई बोल सकता है क्या? वो गाना था ना, रोते रोते हंसना सीखो, हंसते हंसते रोना, और ये फर्स्ट टाइम हमने एक्सपीरियंस किया था थ्री इडियट्स में। ठीक वैसा ही कारनामा dunki में भी रिपीट हुआ है। जब फिल्म एंडिंग की तरफ पहुंचती है, आप एक तरफ खुश हो, लेकिन सीन ऐसा है कि आंसू बह जाएगा अपने आप। और हाँ, वो थ्री इडियट्स वाले वायरस भी dunki की शोभा बढ़ा रहे हैं, लेकिन इनका ज़्यादा इस्तेमाल किया नहीं फिल्म के अंदर। फिल्म नंबर सात, बाजीगर का वो फेमस डायलॉग तो याद ही होगा, हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं।
dunki में भी एक ऐसा ही ज़बरदस्त मज़ेदार ट्विस्ट है जहां आपका दिमाग हिल जाएगा और हाथ अपने आप ताली बजाने में लग जाएगा। मतलब आंखों के सामने धोखा देना कोई राजू हिरानी से सीखे, जो आप देख रहे हो वो होगा नहीं और जो होगा वो किसी को दिखेगा नहीं। अरे एक जगह पे तो राजू साहब ने ऐसा खेल किया है कि सामने किसी की लाश जा रही है और आपको अंदर हंसी आ रही है। मतलब ट्रेजेडी को कॉमेडी बनाना कमाल है। और जो फिल्म नंबर आठ है ना, इसका नाम सुन के शायद काफी लोग खुश नहीं होंगे, बात जीरो की कर रही हूँ। एक जो फैमिली ड्रामा क्रिएट हुआ था ना वहाँ पे सेम टू सेम वैसा ही एक फ्लेवर dunki को टेस्ट करने पे भी आएगा। फैमिली फिल्म जो हम बोलते हैं, राजू हिरानी जिसमें चैंपियन है, उन्होंने लिटरली dunki के अंदर एक फैमिली वाला एंगल भी क्रिएट किया है। पंजाब वाली एनर्जी और shahrukh khan की भारी भारी आवाज, साथ में परिवारों को संभालने की जिम्मेदारी, जीरो वाली यादें पक्का आएंगी। फिल्म नंबर नौ, हैरी मेट सेजल। मुझे पता है काफी लोगों का दिल फिर से दुखा रही हूँ मैं, लेकिन मेरा काम है ये दो लोगों पे फोकस करके पूरी कहानी को क्रिएट करना और उनके बीच की बातों पे 90% फिल्म खत्म करना। dunki में भी तापसी एसआरके की बातें उतनी ही ज़रूरी हैं, उतनी ही लंबी लंबी भी हैं, लेकिन वो जो बोल रहे हैं वो उतना रियल फील होता नहीं है। इस बातचीत को अगर थोड़ा सा कट कर देते ना और बाकी फन वाला साइड, जैसे थ्री इडियट्स में आमिर करीना को लिमिटेड यूज किया था, बाकी मौज मस्ती भी थी, वो थोड़ा dunki के साथ इशू है। जबकि बाकी सपोर्टिंग एक्टर्स जिसमें सुनील ग्रोवर के भैया जी भी हैं और सेक्रेड गेम्स वाले मत्थू हैं, इन दोनों का परफॉर्मेंस फिल्म के अंदर सबसे ज़बरदस्त है। लेकिन थ्री इडियट्स में जैसे राजू फरहान को यूज़ किया ना, वो इस बार लव स्टोरी के चक्कर में कट हो गया। और भैया आखिरी में फिल्म नंबर दस, इसके बिना 2023 कैसे खत्म होगा, जवान shahrukh khan 2.0 का सॉलिड कमबैक। नहीं गलत मत समझो, dunki में उसके जैसा एक्शन मारधाड़ नहीं है, लेकिन जैसे वो फिल्म एसआरके की कम और डायरेक्टर एटली के दिमाग से ज्यादा निकली थी, उनके स्टाइल का सिनेमा था, शाहरुख उनके इशारों पे चल रहे थे। ठीक वैसे ही dunki भी राजू हिरानी की फिल्म है, उन्होंने एसआरके फैक्टर का इस्तेमाल किया है अपने हिसाब से, लेकिन फिल्म सिर्फ एसआरके की नहीं है। एक रेडियो के साथ फिल्म को शुरू करना और इंग्लैंड के टावर को पंजाब की छत पे लाके खत्म करना, ये राजू हिरानी का सिनेमा है कम्प्लीटली। फर्स्ट हाफ में तो वही पुराने राजू हिरानी है, मौज मस्ती गाना बजाना, लेकिन सेकंड हाफ में हिरानी साहब ने कुछ नया ट्राई किया है, एक्शन एडवेंचर पेट्रियोटिज्म। तो अगर आप सिर्फ शाहरुख शाहरुख करने के लिए फिल्म देखना चाहते हो तो सॉरी, ऐसा कुछ खास नहीं है अंदर, वो हीरोगिरी नहीं मिलेगी, कंटेंट मिलेगा। अब यहाँ पे दो मोटी मोटी शिकायतें भी हैं मेरे पास जिनको छुपाना बेईमानी होगी। राजू हिरानी से थोड़ा और ज्यादा एक्सपेक्ट करते हो आप, और पता है फिल्म में कमी कहाँ रह गई, dunki क्या है हम समझ गए, वो कैसे होता है ये भी पता चल गया, लेकिन उसके आफ्टर इफेक्ट्स मतलब लंदन के बाद की कहानी वो थोड़ी अधूरी लगी मुझे। पता नहीं क्यों ऐसा लगा सेकेंड हाफ में फिल्म बस क्लाइमेक्स की तरफ भागना चाहती है जल्दी जल्दी, जबकि फर्स्ट हाफ में सब कुछ फील करवाया गया था आराम से टाइम देके। और दूसरी शिकायत, फिल्म की राइटिंग थोड़ी एवरेज टाइप की है। कुछ लोग बोल रहे थे trailer के बाद कि राजू सर को dunki दस साल पहले रिलीज करनी चाहिए थी। 2013 में ये सब बातें सुनकर और ज्यादा हंसी आती थी, लेकिन 2023 के हिसाब से सच में फिल्म की राइटिंग थोड़ी आउटडेटेड सी है, डायलॉग्स और मजेदार होने चाहिए थे। तो भैया dunki को मेरी साइड से पांच में से पूरे चार स्टार्स मिलेंगे। पहला कॉन्सेप्ट एकदम हटके बनाया, छत पे जहाज देख के पूरी फिल्म बना दी, बताओ। दूसरा एक फैमिली ड्रामा, फैमिली से निकलना और फैमिली के लिए खत्म करना, राजू हिरानी सिनेमा जिंदाबाद। तीसरा परफॉर्मेंसेस बढ़िया हैं, एस आर के फुल पावर, तापसी कमबैक।
विकी सरप्राइज फैक्टर और ये दोनों डिनर में डेजर्ट। चौथा, राजू हिरानी को राजू हिरानी क्यों बोलते हैं? रोना, हंसना, गाना, action, romance, twist and turn, जो मांगोगे वो मिलेगा। Negatives में ऊपर वाली दो शिकायतें आप सुन ही चुके हो, बार बार बोलने से कुछ बदल थोड़ी जाएगा। ऊपर वाली टिप याद है ना? दूसरी टिप ये कि dunki दोस्तों के साथ नहीं फैमिली के साथ देखो, वो हंसेंगे, आप प्राउड फील करोगे, ठीक है? बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.